Good morning everyone. तो आज का SSC test series का सेशन हम स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन जो है ये एनालॉजी टेस्ट के टॉपिक से है। देखिए इसमें हील का जो रिलेशन मैन के साथ यानी कि एडी का जो संबंध आदमी के साथ दिया है वही रिलेशन हूफ यानी कि खुर का किसके साथ होगा। तो हम जानते हैं कि जिस प्रकार हील होती है आदमी के पैर में, उसी प्रकार खुर जो होता है वो किसी जानवर या पशु के पैर में होता है। तो यहाँ पर ऐसा कौन सा जानवर है जिसमें खुर होता है? तो ये आंसर आएगा इसका ऑप्शन नंबर तीन, घोड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। इस टाइप का क्वेश्चन जब भी हमें देखने को मिलता है तो हम क्या करेंगे, लास्ट के लेटर या लास्ट के अक्षर को कंपेयर करेंगे लास्ट के लेटर के साथ। तो आपने ये देखा कि जी का संबंध है टी के साथ, क्या किया गया है, अपोजिट वैल्यू के रूप में लिखा हुआ है। जी का अपोजिट लेटर होता है टी। ठीक इसी प्रकार से ओ का अपोजिट लेटर हम देखेंगे तो ओ का अपोजिट लेटर आएगा एल, और एल आपका कौन से ऑप्शन में गिवन है, लास्ट में ऑप्शन नंबर थर्ड में। तो बस इतना ही करने की जरूरत है और हमारा आंसर आ गया क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिएगा बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। 68, 130 एंड 222। अब यहाँ पर 68 को ध्यान से देखने पर पता चलेगा कि ये 4 का क्यूब प्लस 4 है। 4 का क्यूब कितना होता है, 64 प्लस 4 68। और जो 130 है ये क्या है, 5 का क्यूब प्लस 5 है। 5 का क्यूब 125 प्लस 5 130 हो जाएगा। और 222 जो है ये 6 का क्यूब प्लस 6 है। तो इसका मतलब अब नेक्स्ट नंबर हमें पूछा गया है वो होगा 7 का क्यूब प्लस 7, यानी कि 343 प्लस 7। तो 343 प्लस 7 करेंगे तो क्या आएगा आंसर, आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर 4 यानी कि 350। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर 4। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल है। रवि ने उत्तर की ओर चलना शुरू किया, नॉर्थ डायरेक्शन में रवि चलना स्टार्ट करता है। ठीक है, तो हमने ये मान लिया ये नॉर्थ डायरेक्शन में रवि जा रहा है। वह 23 टाइम लेफ्ट टर्न करता है, 23 टाइम तो वह क्या करता है, लेफ्ट टर्न करता है। और अंत में दाएं मुड़ने से पहले वह 25 बार दाएं मुड़ता है, यानी कि अंत में दाएं मुड़ने से पहले 25 बार दाएं मुड़ता है, तो 25 बार तो यहाँ पर दाएं मुड़ रहा है और एक बार यहाँ, तो टोटल कितना हो गया 26 बार, 26 टाइम वो क्या करता है, राइट टर्न करता है। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन में आप क्या करेंगे, जितना भी हमें लेफ्ट राइट दिया गया है उसको आपस में कैंसिल कर देंगे। जैसे 23 लेफ्ट से 23 राइट कैंसिल हो जाएगा तो क्या बचेगा हमारे पास, 3 राइट बचेगा। ठीक है, अब जो व्यक्ति है इसका फेस कहाँ है, नॉर्थ डायरेक्शन की ओर है, इसको 3 टाइम राइट टर्न करना है और ये ध्यान रखना कि 3 टाइम राइट के बराबर होता है 1 टाइम लेफ्ट। इसका मतलब ये दिशा आ जाएगी 1 टाइम लेफ्ट टर्न करने के बाद, क्योंकि इसके बिल्कुल इक्वल होता है 1 लेफ्ट। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पश्चिम, वेस्ट डायरेक्शन। अगर किसी को इस कॉन्सेप्ट में दिक्कत है तो आप एक काम कीजिएगा, अपने जो चैनल पर रीजनिंग की प्लेलिस्ट है जिसमें 65 के करीब क्लासेज हैं, उसमें आप डायरेक्शन टेस्ट का टॉपिक देख लेना एक बार, उसमें पहला ही लेक्चर आप देख लेना, उसमें आपको ये चीज़ें मिल जाएंगी और आपका अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिएगा डॉग का लिखा हुआ है 62, तो हम देखते हैं क्या ये इनकी प्लेस वैल्यू का टोटल हो सकता है। चलिए चेक कर लेते हैं। तो डी की वैल्यू होती है 4 प्लस ओ की वैल्यू होती है 15 प्लस हम करेंगे जी की वैल्यू होती है 7, इनका हम टोटल करते हैं तो देखिए 15 और 4 19, 19 और 7 26, 26 इनका टोटल आ गया। लेकिन हमें दिखाई दे रहा है कि यहाँ पर 62 है, तो 26 के डिजिट जो हैं अगर हम इनको रिवर्स कर दें, इनको उलट दें तो क्या बन जाएगा 62। चलिए इसको वर्बली चेक कर लेते हैं। एच की वैल्यू होती है 8, ई की 5, 8 और 5 13, एल का 12, 13 और 12 25 और पी की 16, 25 और 16 41, और 41 को इसने क्या लिखा हुआ है 14, यानी कि रिवर्स करके लिखा हुआ है। इसका मतलब ये तो कंफर्म है कि क्वेश्चन में जो वैल्यू है अल्फ़ाबेट की, उस रियल वैल्यू को लिखा गया है, जोड़कर और उसको रिवर्स कर दिया गया है। तो ठीक इसी तरीके से करेंगे। एफ की वैल्यू होती है 6 प्लस हम करेंगे ए की वैल्यू 1 प्लस करेंगे आर की वैल्यू होती है 18 प्लस ई की वैल्यू होती है, ई नहीं पहले क्या है एम है, एम की वैल्यू हो गई 13, इसके बाद ई की वैल्यू 5 प्लस आर की वैल्यू हो गई 18, इनको ऐड करेंगे। देखिए 18 प्लस 18 36, 36 प्लस 18 54, 54 प्लस 7 62। अब 62 का रिवर्स भी तो करना है हमें, तो 62 का रिवर्स करेंगे क्या जाएगा 26, जो कि ऑप्शन नंबर सी में आपको दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी।
मैं भी आपको समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए फर्टाइल को लिखा हुआ है, ये है वर्ड फर्टाइल, फर्टाइल को ये लिखा हुआ है V O R G I U. तो देखिए इसमें आप क्या करेंगे, रिलेशन चेक करने के लिए पहले एफ का देखते हैं, एफ से वी नहीं, लेकिन एफ का अपोजिट लेटर यू तो होता है, एफ यू, और ई का अपोजिट वी होता है। तो जब हमें ये पता चल चुका है कि फर्टाइल के जो लेटर हैं इनका सभी का अपोजिट लिखा गया, लेकिन रिवर्स ऑर्डर में, ई का अपोजिट वी, एल का अपोजिट ओ, आई का आर, टी का जी, आर का आई और एफ का यू. तो हमें तो क्राउन का बताना है, तो एन का तो सबसे पहले पे आएगा और सी का सबसे लास्ट में आएगा। तो सी का सबसे लास्ट में आएगा, हमें लास्ट का ही लेटर सबसे पहले चेक करना है। तो सबसे लास्ट में लेटर आएगा क्या, एक्स, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड में आपको दिखाई दे रहा होगा। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर सेकंड। मे भी आपको समझ आ गया होगा। अपोजिट लेटर का कॉन्सेप्ट है, लेकिन हम चेक करेंगे केवल लास्ट का लेटर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं। देखिए हमें ओड वन आउट के टॉपिक से दिया है ये क्वेश्चन, भिन्न बताना है। तो 875 है, 938 है, 794 और 783, इनमें दो ही संख्याएं तो इवन नंबर है, दो ही संख्याएं क्या है, ऑड नंबर है, दो सम संख्याएं हैं, दो विषम संख्याएं हैं। तो इसमें ये कॉन्सेप्ट नहीं लग रहा, लेकिन जब भी आपके पास संख्याएं जो हैं वो थ्री डिजिट या फोर डिजिट में हो तो आप उनका डिजिट सम पहले चेक करेंगे। पहले इनका डिजिट सम हम एक बार देखते हैं, तो आठ सात पंद्रह और पाँच बीस, ट्वेंटी होता है। इनका डिजिट सम भी चेक करते हैं, नौ तीन बारह और आठ बीस ही हो रहा है इनका भी। इनका चेक करते हैं, सात नौ सोलह और चार बीस ही इनका है टोटल। इनका डिजिट सम देखते हैं तो सात और आठ पंद्रह और तीन अट्ठारह, इनका डिजिट सम क्या है, एटीन है, बाकी सबका क्या था ट्वेंटी। तो राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर, क्योंकि इसका डिजिट सम आपका क्या है, अलग है बाकी औरों से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डाइस का टॉपिक का क्वेश्चन दिया गया है, तो इसमें देखिए हमें पूछा क्या है, टू के अपोजिट पूछा है। जब टू के अपोजिट पूछ रहा है तो आप पहले दो पासों से भी बना सकते हैं, लास्ट के दो से भी, कैसे भी बना सकते हैं, आप कोई भी दो को कंपेयर कर लेंगे पहले। तो इन दोनों पासों में आप ध्यान से देखिए कि कोई कॉमन डिजिट है क्या, तो आपको दिखाई दे रहा होगा इसमें कॉमन डिजिट क्या है, फाइव है। कॉमन डिजिट से क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज पैटर्न में चलते हुए अपोजिट वैल्यू फाइंड आउट करते हैं। तो पहले हम पहले पासे के ले लेते हैं वैल्यू फाइव, फाइव के बाद अगर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में चलेंगे तो क्या आएगा सिक्स, और सिक्स के बाद क्या आएगा थ्री।
अब कॉमन नंबर के ठीक नीचे कॉमन नंबर ले लिया हमने फाइव, इससे भी क्लॉकवाइज चलेंगे तो वन, फिर क्लॉकवाइज आगे बढ़ेंगे तो क्या आएगा फोर। इसका मतलब थ्री का अपोजिट लेटर क्या होगा, फोर होगा, सिक्स का अपोजिट होगा वन, एंड फाइव का अपोजिट फाइव नहीं होगा, जो रिमेनिंग लेटर है वो होगा, तो फाइव का अपोजिट क्या हो जाएगा टू। हमें पूछा क्या है, टू के अपोजिट, तो टू के अपोजिट जो आंसर होगा वो क्या होगा फाइव। इस क्वेश्चन का आंसर तो आ चुका है। साथ ही इसको हम एक दूसरी प्रोसेस के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं, आप चाहें तो ये भी कर सकते हैं, लास्ट के दोनों डाई से भी बना सकते हैं, ठीक है, और पहले और लास्ट से भी बना सकते हैं। तो लास्ट के दोनों से भी देख लीजिए एक बार चेक करके। तो इसमें हम देखते हैं तो देखिए कॉमन क्या है, थ्री और टू, थ्री और टू कॉमन है तो थ्री और टू कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, और रिमेनिंग क्या हो गए, वन का अपोजिट सिक्स है, देखिए वन का अपोजिट इसमें भी सिक्स ही आया था, है ना। और इसके बाद आप इसको इसको कंपेयर कर लीजिए, चाहे पहले और फोर्थ को किसी को भी कर लीजिए, आंसर क्या आएगा टू के अपोजिट फाइव। में भी आपको समझ आ गया होगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ये आपका श्लोक्स के टॉपिक से है, इसमें हम डायग्राम का कॉन्सेप्ट देखेंगे। पहले सभी फूल लाल हैं, तो हमने ये मान लिया सभी फूल, फ्लावर मान लिया मैंने, ये सभी फूल क्या है, लाल है, ऑल फ्लावर आर रेड, ठीक है। ये हमने एक डायग्राम मान लिया और इसको मैं क्या मान लेता हूँ, रेड मान लेता हूँ, ठीक है। अब क्या कह रहा है, ऑल रेड आर रोजेज, है ना, सभी के सभी रेड क्या है, रोज है, तो ये हमने मान लिया रोज। बस इसमें एक रूल का हमें ध्यान रखना है, अंदर की तरफ जाते हैं तो सम का केस ट्रू होगा, बाहर की तरफ जाते हैं तो सम और ऑल दोनों केस ट्रू होंगे। तो निष्कर्ष चेक करते हैं, सभी गुलाब लाल हैं, सभी गुलाब, गुलाब ये है लास्ट में सबसे बाहर की तरफ है, सभी गुलाब लाल हैं तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, अंदर जाने पर ऑल का केस ट्रू नहीं होता। दूसरा है सभी लाल फूल हैं, सभी लाल फूल हैं, ये भी क्या होगा आपका, गलत होगा, क्योंकि अंदर जाते हैं तो केस कौन सा ट्रू होता है, ओनली सम का केस ट्रू होता है। सभी फूल गुलाब हैं, फ्लावर अंदर है और गुलाब बाहर है, तो ये बिल्कुल ट्रू है आपका थर्ड ऑप्शन। और फोर्थ चेक करते हैं तो कुछ फूल गुलाब हैं, जब सभी फूल गुलाब हैं तो कुछ तो निश्चित रूप से होंगे ही, तो आपका आंसर क्या आएगा, तीन और चार सही है, जो कि ऑप्शन है आपका सेकंड। सेकंड ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या हो गया, तीन और चार निष्कर्ष सही है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड। मैं भी समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए मिसिंग पजल टाइप का क्वेश्चन है ये।
देखिए इसमें आपको यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर अगर कुछ दिखाई दे रहा है तो वो क्या है, 125 दिखाई दे रहा है। इसमें आपको 10,000 दिखाई दे रहा है और यहाँ हमें ज्ञात करना है, क्वेश्चन टैग दिखाई दे रहा है। तो इसमें ये 125 कैसे बना सकते हैं, 5 की पावर 3 करके, है ना। 5 की पावर 3 करेंगे तो 125 बनेगा। अच्छा, ये 10,000 कैसे बन सकते हैं, जब हम 10 की पावर 4 करेंगे। तो अब हमें ये समझ आ जाना चाहिए कि इसमें 5 की पावर 3 इस नंबर को यूज़ किया और 10 की पावर 4 इस नंबर को यूज़ किया, तो अब 2 की पावर हम कितनी करेंगे, इस नंबर को यूज़ करेंगे और 2 की पावर हम क्या करेंगे, 5 करेंगे। 2 की पावर 5 जो होती है वो होगा आंसर 32, जो कि ऑप्शन फर्स्ट ही आपको गिवन है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर फर्स्ट 32। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, पावर इसमें दी गई है, आप ध्यान से देखिए। वन जो है वो किसी भी नंबर की पावर कितनी भी हो सकती है, मतलब एक वन की पावर कितनी भी आप कर लीजिए वो वन ही रहेगा, है ना। तो 64 देखते हैं, 64 4 की पावर 3 भी है और 8 की पावर 2 भी है और 2 की पावर भी है। तो इसको हम यूँ कह सकते हैं कि ये 2 की पावर 6 है। क्या ये 3 की पावर 5 है? 243, ये 3 की पावर 5 है, बिल्कुल है। और ये 4 की पावर 4 है, ये 5 की पावर 3 है। 125 जो है ये क्या है, 5 की पावर 3। तो ये ज़रूर 1 की पावर 7 रही होगी, 1 की पावर 7, 2 की पावर 6, 3 की पावर 5, 4 की पावर 4 और 5 की पावर 3। इसके बाद यहाँ पर आएगा 6 की पावर 2 और फिर आएगा 7 की पावर 1। तो 7 की पावर 1 7 तो सही है, 6 की पावर 2 ही हमारा आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर सेकंड आपका दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, यानी कि 36। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसके लिए आपको एक कॉन्सेप्ट ध्यान रहना चाहिए हमेशा। जब भी आपको इस टाइप की आकृति कभी भी दे दी जाए तो उसमें हमेशा हम किसका टोटल मानेंगे, हमेशा जब भी हमें टोटल ज्ञात करनी होंगी, ट्रायंगल्स ज्ञात करनी होंगी, तो हमेशा हम क्या करेंगे, इसमें 1 2 3 इनका जोड़ देंगे, बस इनको ऐड करना है तो टोटल ट्रायंगल्स आ जाएंगे। तो देखिए 1 प्लस 2 3 और 3 6, टोटल ट्रायंगल कितनी होंगी इसमें, 6 होंगी। तो इसी कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पर यूज करते हैं। लेकिन आप ध्यान रखना, अगर मैं यहाँ पर इसको एक बार कट कर दूँ तो क्या करेंगे, इसको 6 से 2 से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो 6 2 जा क्या हो जाएगा 12। और अगर इसको एक बार और कट कर दिया जाए तो क्या करेंगे, 6 को 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 6 3 जा क्या हो जाएगा 18, आपका आंसर हो जाएगा। तो जब आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा तो फिर इस क्वेश्चन को बनाने में कोई दिक्कत नहीं होगी। देखिए कैसे करेंगे हम, 1 2 थ्री फोर फाइव, इन सबको ऐड करेंगे तो एक और दो तीन और तीन छः और चार दस और पाँच पंद्रह, यानी कि पंद्रह इसमें होंगे। अब इसमें देखिए पंद्रह तो इस वाले लाइन में, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह तीन पैंतालीस, पंद्रह चौकी साठ और पंद्रह पाँच पिचहत्तर, पाँच से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, सेवेंटी फाइव, जो कि आपको ऑप्शन नंबर फोर्थ गिवन है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर फोर्थ, यानी कि सेवेंटी फाइव। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ये आपका मैट्रिक्स का क्वेश्चन है। इसमें भी आपको जब फर्स्ट और लास्ट में दोनों ही साइडों में आपको अलग-अलग ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं तो आप लास्ट से चेक करेंगे, लास्ट का लेटर चेक करेंगे, टी का कोड हम चेक करेंगे। टी का कोड हम चेक करते हैं सबसे पहले तो सिक्सटी एट, तो टी का कोड सिक्स एट, ये रहा टी, देखिए ये रहा टी, यहाँ पर है टी, और टी का कोड सिक्सटी एट आपका बिल्कुल सही है। ये सिक्स नंबर रो और एट नंबर कॉलम में है, ठीक है। अच्छा, तो दोनों में तो सिक्सटी एट है, दोनों आंसर हो सकते हैं। चलिए अब एक बार चेक करते हैं नाइन्टी सिक्स बी है क्या टी का कोड, तो नाइन्टी सिक्स टी का कोड चेक करते हैं। ये नाइन और ये सिक्स, ये टी का कोड है, देखिए नाइन्टी सिक्स भी टी का कोड है, तो नाइन्टी एट टी का कोड नहीं है, तो ये एक ऑप्शन आपका क्या हो गया, एलिमिनेट हो गया, है ना। इसके बाद हम चेक करेंगे फोर्टी वन, एट्टी नाइन और फिफ्टी सेवन, है ना। किसका कोड चेक करेंगे, एस का। एस का कोड हमें क्या चेक करना है, फोर्टी वन। एस का कोड फोर्टी वन नहीं है, यू का है, ठीक है। चलिए अब हम एस का कोड देखते हैं एट्टी नाइन, एस का कोड एट नाइन यानी कि ये रहा एस, ये सही है। तो फिफ्टी सेवन भी देख लेते हैं अगर एस का कोड है तो कहीं, एस का कोड फिफ्टी सेवन भी नहीं है, तो ये दोनों के दोनों ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब बच गया हमारे पास क्या, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो यही हमारे क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। Option number second is the right answer. मैं भी समझ आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओके, आज के जो सेशन में हमारे क्वेश्चंस थे वो इतना ही थे, तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर।